Hi friends, most welcome. आज आप मेरे साथ राजपूती पोशाक में कांचली की कटिंग देखने वाले हैं। वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक और शेयर कर दें, साथ ही चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो मैंने कुर्ती की कटिंग कर ली है। टोटल फैब्रिक दो मीटर था, सीना है चौंतीस, आस्तीन की लंबाई चौदह और उसकी गोलाई है दस इंच। तो इससे हमें कुर्ती की कटिंग करनी है और सबसे पहले लेंगे हम स्लीव। तो कपड़े को डबल फोल्ड करना है और स्लीव की लंबाई चौदह की चौदह ही हमें लेनी है। तो ये मैंने कर लिया इसको सीधा। स्लीव की जो गोलाई थी वो थी दस इंच। तो जो स्लीव की गोलाई होती है उससे तीन से चार इंच के बीच में हम इससे ज़्यादा लेते हैं। तो मैंने इसको ले लिया है साढ़े तेरह इंच, यानी कि साढ़े तीन इंच मैंने ज़्यादा रख लिया है इस कपड़े को और उसके अकॉर्डिंग फोल्ड कर लिया है। अब यहाँ पर साढ़े तेरह में सेंटर पर एक निशान लगाएंगे, यानी पौने सात पर, और यहाँ से लेंगे हम पाँच इंच और ये कर लेंगे इसको सीधा, जो होगी हमारी खराकी। तो ये हो जाएगी हमारी स्लीव। सबसे पहले हमें स्लीव ही लेनी है। उसके बाद ले लेते हैं हम टुक्की, जो कि हमें लेनी है पाँच इंच। तो डबल फोल्ड करना है पाँच इंच में और एकदम चौकोर करने के लिए ये इस तरह से जब हम फोल्ड करेंगे तो एक्स्ट्रा निकाल कर हम इसको बिल्कुल चौकोर कर लेंगे। और अब इसको दे देंगे नीचे से एक इंच की गोलाई। तो ये टुक्की का ऊपर वाला हिस्सा हो जाएगा। अब देखिए फिर से मैंने कपड़े को डबल फोल्ड किया है, सवा चार तक है, चार सवा चार के बीच में। और यहाँ पर हम बिना केवड़े की कांचली बनाने वाले हैं। तो ये लंबाई ले लेंगे हम इसमें नौ इंच। तो ये दो हिस्से कर लिए हमने और यहाँ से थोड़ा सा हम इसको तिरछा करेंगे डेढ़ इंच। देखिए ये इस तरह से जुड़ जाएगी। अब पीछे के लिए फड़का लेना है हमें छः इंच चौड़ाई में और इसकी लंबाई मैंने ली है साढ़े आठ इंच। तो ये थर्टी फोर चेस्ट के लिए है कांचली, आप इस अकॉर्डिंग कर सकते हैं। और दो मीटर कपड़े में पहले कुर्ती और उसके बाद कांचली निकालने के बाद जितना भी फैब्रिक बचता है उससे हमें लेनी है अपनी मगजी बनानी है। वो आपको मेरे हर वीडियो में मिल जाएगी, इसलिए मैं मगजी बनाना नहीं बता रही हूँ। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा, पसंद आए तो जरूर लाइक और शेयर कर दें। और आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब करें,
साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक करें। Thanks for watching.